ओके, प्रेक्टिस से 13 का वोजिशन था कि find the LCM by common divisor method LCM find भी करना है कुन से method से कुन से method से common divisor method से question number 1 12 और 15 का निखालने कर क्या है LCM तो मैंने निखाला 12 और 15 का LCM सबसे पहला 12 और 15 लेखो कौन से टेबल में आप है तो तुम ने बोला से 12 और 15 को 3 के डेबल में आप है इनका common divisor क्या है 3 तो 3 4 और 12 3 5 और 15 ठीक है, ओके अब आगे अब बचा गया 4 बचा क्या बचा 4 और 5 4 और 5 ये तो को हो से टेबल में नहीं आ रहे से टेबल में नहीं आ रहे इसलिए अपने आगे फैक्टर निकाला अब LCM कैसा मिला 12 और 15 के LCM कैसा मिला तो 3 4 और 5 को तीनों को अपने क्या किया 15 16 अब Q2 6,8 और 10 LC सबसे पहला 6,8,10 का common divisor देखो यानि वो कौन से टेबल में आता है वो देखो तो तुमने बोला 6,2 के टेबल में आता है 8 भी 2 के टेबल में आता है 10 भी 2 के टेबल इनका common divisor क्या है 2 लिखा 2,3 जा 2,4 जा 2,5 जा फिर उसके बाद तुमने में बोला के सर 3,4 और 5 इनका common divisor नहीं है इनका common divisor नहीं है इनका common divisor नहीं है तो तुमने LCM कैसे निकाला आगे factor निकाला क्या नहीं डारेक लिखा LCM of 6,8 and 10 is equal to 2,3,4 and 5 अंसर कितना आया 120 next question number 3 18 और 32 का आपने को निकालने का था LCM तो तुमने इन तरफ 18 लिखा एन तरफ 30 को लिखा अब इन दोनों का चाहिए तुमको common divisor याने दोनों भी shape number से divide हो तो वो number क्या लिया तुमने 2 को 18 से divide की answer आया फिर 2 को 32 से divide की answer आया 16 फिर आगे तुम अब देख रहे हो 9 और 16 9 और 16 का common divisor 9 है 9 और 16 का common divisor 9 है तो किसले तुमने आगे factor 9 है का लिखा तो इन तीनों को तुमने क्या कर दिया को तुमने क्या कर दिया तुमको calcium कितना मिला 280 8 clear अब बात करते 4th question 4th question में क्या दिया है 4th question में तुमको दिया है 3 number तो पहला number है 10 दूसरा number है 50 और तीसरा number है 20 अब इन तीनों नमबर का तुमको निकालने का क्या था LCM अब कैसे निकले का LCM तो सबसे पहला इन तीनों का common division क्या है यह तीनों कौम से common table में आते हैं तो तुम बोलो के sir 5 के table में आते हैं 5 गोसा 10 5 गोसा 15 5 गोसा 20 ठीक है और next अब इसको जरा मैं अलग घंसे करा रहा हूं 10 10 तू के table में आता है yes or no yes आता है तो तू को अगर 10 से divided तरो के पांसर आता है 15 तू के table में तो 15 में as it is रखता हूं ठीक है को नहीं आता है तू के table में 20 आता है क्या तू 10s आ 20 याने 2 डिवाइड हुआ 10 से और 2 डिवाइड हो गया 20 से 15 से डिवाइड हुआ क्या 5 अब 5 को डिवाइड करें क्या अब तू 5 से तो 5 अजा 5 आया फिर 15 को डिवाइड करें तो 5 से तो 5 अजा 15 फिर 5 को डिवाइड करें तो 10 से तो क्या आएगा 5 अजा 10 10 आया यह दो लों कोई कॉमा नंबर टेबल में आते हैं क्या नहीं आते तो अब यहां पर लिखता हूँ LCM of 10, 15, 20 is equal to अब 2 multiply 5 multiply 1 नहीं होगा 3 multiply 2 multiply क्यों 2 5 से 10 till 3 से 30 32 सा LCM कितना आया LCM कितना आया LCM कितना आया LCM कितना आया 16 अब उसके बाद question number 5 number 45 or 86 number 45 or 86 मैं straight forward में लिखती है क्यों यह तो कुन से number co-prime number क्यों है यह co-prime number यह co-prime number किसलिए है क्यूंके यह सिरीफ वर इके टेबल में आते हैं इनका common factors क्या है 1 तो जब co-prime number हो उनका अगर LCM निकालना है तो हम co-prime number को क्या करेंगे डाइड़की multi-line number अगर co-prime number हो उनका अगर LCM निकालना है तो हम number को डिलेगी क्या करेंगे तो multiply किया तो answer आया 3,8,7,0,4 ठीक है अगर निकालना है अब इसका LCM निकालना है 50, 30,90 इसका क्या निकालना है पिरको LCM क्या निकालना है पिरको LCM अब इसका LCM नेरा ग्याप से देखो मैंने क्या बताया last minute number 5,0 तो 5 से divide करने का और मैंने यह निगी बताया था कि अगर last minute number 0 तो 2 से भी तुम divide तो आपने क्या करता हूं 2 से divide करता हूं में को मालूं है 2 के टेबल में 15 नहीं आता हूं तो 15 तो ऐसे भी सरहीगा याने 15 को में 2 से divide नहीं किया अब 2 को अगर मैं 30 से divide करता हूं तो answer आता है 15 फिर 2 को अगर मैं 90 से divide करता हूं तो answer आता है 45 क्या answer आता है 45 अब नंबर देखो अब नमब्र क्या है 50 और अब तुम को अची तरह से लालो में कि ये कुन से table में आएका रवाइट के table में भी आसकता है और त्री के table में भी आसकता है तो five बड़ा या three पर बड़ा भाँ तो फा सब्सक्रान करें तो दो चोड़ा नुम्रण हो तела आपर मैं लेंता हूँ three three five जा फिर six three five जा खीटीगं three fifteenован five three 3 को 15 से डिवाइड किया, 5 आया, फिर 3 को 15 से डिवाइड किया, 5 आया, 3 को 45 से डिवाइड किया, इतना आया, 15 अब तो बोलते हो, सर ये किनों नंबर B, A table में आते हैं, और वो है, 5 5 को 5 से डिवाइड करों, आंसर आएगा, 1 5 को 5 से डिवाइट गर्मा अंसर आएगा? 1 5 को 15 से डिवाइट गर्मा तो अंसर क्या आएगा? 3 3 अब निकाल तो LCM तो यहां पे लिखता हुए LCM of 50 30 and 90 is equal to 2 multiply by 3 multiply by 5 multiply by ये वाला 3 3 तो अब इस सब सब क्या तरेगे? 25 2, 3 सा जितना हुएँ? 6 2, 3 जा 6 6, 5 जा 30 33 जा 90 तो LCM तुम को कितना मिला? 90 LCM कितना मिला? 90 LCM कितना मिला? 90 शो आप इस question पे आज़ाओ Question number 7 105 190 5 5 दोनों के इसमे लास्ट में 5 था? तो दोनों को किस से डिवाइड करूबा तो 5 को 105 से डिवाइड किया तो अंसर आया 5 को अगर 39 से डिवाइड किया तो अंसर आया उसके बाद 21 और 39 इधर लास में 1 है इधर लास में 9 है लास में 1 और 9 होता है तो हम किस से डिवाइड करतें तो 3 को 21 से डिवाइड के तो answer आया फिर 3 को 39 से डिवाइड के तो answer आया फिर तुमने बोला कि सर 7 और 13 ये prime नमबर ये क्या है और prime नमबर का common factor या common division वन होता है क्या होता है तो आगे आप तुम उसको और डिवाइड करेंगे फिर तुमने क्या किया 5, 3, 7 और 13 इंचानों नमबर को क्या किया फिर तुमने क्या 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 आया 1360 अब question number 8 इसने रिशियों में को question number 8 लव number है 12, number है 50, number है 45 ठीक है अब अपने को इन तीनों नमबर का निकाल लेगा क्या है L, C, M अब तुमको दिवाग है तुम बोल रहे हो के sir ये तीनों नमबर का common divisor 3 है क्या है क्योंकि 3 के table में 12 आता है 3 के table में 15 भी आता है 3 के table में 45 भी आता है 3 को 15 से डिवाइड दरूना तो आंसर आएगा 5 फिर 3 को 45 से डिवाइड दरूना तो आंसर आएगा 50 अब क्या आया 4 5 और 15 आरा है यह सो तो हूं यह पक्का चीख अब जरह ध्राब कुछ अब यह पर पहला नमबर क्या है 4 4 किससे डिवाइड होता है 2 से होता है हाई या ना ठीक है क्या 2 के टेबल में 5 आएगा 5 क्या 2 के टेबल में 15 आएगा यानि 2 ना तो 5 से डिवाइड होना है ना तो 50 इसंए तो 2 को अब 4 के टेबल में आता है 2 के टेबल में आता है आता ही के नहीं आता है? क्या ये 2 5 से डिवाइट होगा? नए. क्या ये 2 15 से डिवाइट होगा? नए. तो 2 को अगर 2 से डिवाइट करोंगा तो आंसर आता है? ये 5 और 15 एज़ेजी आईगा. अब, वन छोड़ों, बचे दो नमबर, 5 और 15. ये 2 और नमबर कुंज से डिवाइट है? 5 तीवाइट ही. तो 5 अज़ा? 5. 5 तीजा? 3. अब लास्ट पे सिरफ एई की नमबर बचा. क्या? 3. वो कुं से डिवाइगा? 3 के डिवाइगा. तो चलों, LCM निकालते। अब यहाँ पे लिपता हो. therefore LCM of 12, 15 and 45 is equal to अब यह सर नमबर को क्या करना है मुटिप्लाइए तो 3 into 2 into 2 into 5 into बचा ये 3 तो 3 2s are 6, 6 2s are 12, 12 5s are 60, 63s are 180 याने की नमबर 12, 15 और 45 का LCM किसना आया 180 LCM का full form है least common multiple इसको solve करते हैं नमबर का LCM हमने निकाला कुछ से method से? common, divisive method अब confuse मत हो बच्चो यहां पे नमबर 4 और 5 आया तो तुमने बोलना सर इसको क्यों रिवाइड किया फिर 2 से? अजय इसको अगर 2 से divide करते हैं तो फिर 2 से होता, यह 2 से होता क्या? तो डारेकली अपने 4 और 5 को लेगी आपने multiply करते हैं निनों का और क्या आगया LCM देदी नहीं का अगर divide होता है तो divide करते हैं अगर 9 हो रहा है तो नहीं करते हैं बाद समझ आरही है? इसका question number 9 और 10 तुमारे लिए homework है दो question है बागी मैंने कितने question कराया है? 8 question कराया हूँ question number 1 में 10 question है मैंने कितने solve कराया? 8 बचे दो question, question number 9 और question number 10 वो homework एक और बात याद रखो को प्राइम नंबर का LCM अगर निकालना है तो हम दोनों भी नंबर को क्या करेंगे? 18 black ठीक, अब कॉपी करें